हेलो, मैं Prakash Sir आप लोग के लिए फिर बायोलॉजी के टॉपिक के साथ आया हूं। और आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक है DNA. जैसा कि आप लोग जानते हैं, यह एलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है। DNA का स्ट्रक्चर, इससे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव भी अराइज किए जाते हैं, तो, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले लेते हैं DNA में इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन तो देखिए, DNA जो है यह एक अनुवांशिक पदार्थ है। DNA क्या है? अनुवांशिक पदार्थ है। अनुवांशिक पदार्थ किसे कहते हैं? जो एक पीढ़ी के लक्षण को दूसरे पीढ़ी में ले जाए उसे क्या कहते हैं? अनुवांशिक पदार्थ कहते हैं। DNA का जो पूरा नाम है वो क्या है? Deoxyribose. यहाँ पे समानता डीऑक्सीराइबो बोला जाता है, बोल दिया जाता है, लेकिन इसका पूरा नाम है Deoxyribose न्यूक्लिक एसिड। इसका पूरा नाम है Deoxyribose न्यूक्लिक Acid. अब देखिए, इसका नाम Deoxyribose न्यूक्लिक Acid क्यों रखा गया है? क्योंकि इसमें जो शुगर होते हैं ना, राइबोज शुगर, उसमें एक ऑक्सीजन की क्या होती है? कमी होती है। तो वो क्या हो गया? डीऑक्सीराइबोज हो गया। यानी इसमें शुगर जो है वो Deoxyribose Sugar है। दूसरा, ये केंद्रक में पाया जाता है, तो केंद्रक में पाए जाने का इसे न्यूक्लिक कहते हैं। तथा इसकी प्रकृति जो है वो क्या है? अम्लीय होती है, एसिडिक होती है। अतः इसे क्या कहते हैं? Deoxyribose न्यूक्लिक Acid कहते हैं। चलिए मैं टॉपिक में आगे बढ़ूँ उससे पहले आप मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी कीजिए और मेरे चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने का काम कीजिए। यदि आपको लगता है कि मैं बायोलॉजी में आप लोग को बढ़िया टीच कर सकता हूं या इसके द्वारा दूसरे बच्चों को फ़ायदा मिल सकती है, तो निश्चित ही मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। DNA का जो मोलिकुलर फार्मूला है, मोलिकुलर स्ट्रक्चर है, वो क्या है? C five C fifteen H thirty one N three O thirteen P four. इसे ठीक से याद कर लीजिएगा। यह क्या है? DNA का मोलिकुलर फार्मूला है, DNA का अनुसूत्र कह सकते हैं हिंदी में। और इसका जो मोलिकुलर वेट होता है वो होता है पाँच सौ तेईस दशमलव तीन सात ग्राम प्रति मोल।
ये इसका मास हो जाता है। तो चलिए अब देखते हैं कि DNA की खोज किसने किया। देखिए DNA के खोज के संबंध में बहुत आदमियों को कन्फ्यूजन आता है। समानता जब भी मैं पूछता हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछता हूँ कि DNA का खोज किसने किया, तो वो डायरेक्ट बोलते हैं वाटसन एंड क्रिक ने। ऐसी बातें नहीं है, इसके संबंध में अनेक मत दिए गए, लेकिन एट फर्स्ट जो DNA के बारे में इंट्रोड्यूस हुए, जो DNA के बारे में व्याख्या किए थे, बताए थे, वे थे फ्रेडरिच मिस्चर। इन्होंने लगभग 1860 में ही DNA के बारे में बताया था कि DNA पाए जाते हैं, DNA कोई क्या है, जैव रसायन होता है। अब देखिए वाटसन एंड क्रिक ने क्या किया था। वाटसन एंड क्रिक का पूरे वो दो वैज्ञानिक है, वो दोनों का नाम अलग अलग है। उनका पूरा नाम, वाटसन का पूरा नाम है जेम्स वाटसन और क्रिक का जो पूरा नाम है वो है फ्रांसिस क्रिक। इन्होंने क्या किया था कि बाद में लेटर बाद में DNA के संरचना के बारे में, DNA के संरचना के बारे में इन्होंने क्या किया, विस्तृत जानकारियां दी थी। इन्होंने DNA के संरचना के बारे में विस्तृत जानकारियां दी, ना कि इन्होंने DNA को सर्वप्रथम खोजा था। तो ये तो हो गया DNA का इंट्रोडक्शन। अब आते हैं DNA के स्ट्रक्चर के बारे में। देखिए मैं DNA को आपको दो वीडियो में बताने वाला हूं, क्योंकि एक लंबा टॉपिक है और एक वीडियो में ये घंटा डेढ़ घंटा का टॉपिक हो जाएगा, तथा इसे दो पार्ट में बताऊंगा। इस पार्ट में जो मैं बता रहा हूँ DNA का जो रासायनिक संगठन है, रासायनिक जो संगठक है DNA का, मैं उसके बारे में बता रहा हूँ। थोड़ा मोबाइल में ऑफ कर दूँ क्योंकि इससे थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा है। चलिए, तो DNA जो है वो एक लंबा टॉपिक है, तो इस टॉपिक में आज जो पार्ट वन में मैं आपको बता रहा हूँ उसमें DNA का जो रासायनिक संगठन है उसके बारे में बता रहा हूँ। तो आते हैं DNA का रासायनिक संगठन, केमिकल कंपोजिशन भी इसे आप कह सकते हैं। देखिए केमिकल कंपोजिशन, केमिकल कंपोजिशन, तो इसका जो रासायनिक संगठन है, तो इसे गौर समझिए, DNA जो है तीन प्रकार के रासायनिक पदार्थों से मिलकर बना हुआ है, रासायनिक यौगिकों से मिलकर बना हुआ है। तो इसमें जो पहला है, इसे मैं एक नंबर देके लिखता हूँ, वो क्या है आपका, वो आपका है Phosphoric Acid, Phosphoric Acid. एक बात और जान लीजिए कि DNA सर्वाधिक अस्थायी जैव रसायन है।
यह सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है, अस्थायी होता है। यह अस्थायी सबसे ज़्यादा क्यों होता है? ये अपनी आणविक संरचना का कारण, इसका एटॉमिक जो बॉन्डिंग है ना, उसके कारण ये क्या होते हैं, सर्वाधिक अस्थायी होते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें पहला क्या है, Phosphoric Acid, और इसका जो अनुसूत्र होता है वो होता है H three P O four होता है। ये इसका क्या है, Phosphoric Acid का अनुसूत्र है। अब इसका एटॉमिक स्ट्रक्चर देख लीजिए। तो सेंटर पार्ट में फास्फोरस होते हैं, और जैसा कि आप जानते हैं कि फास्फोरस की वैलेंसी पाँच होते हैं, तो इसमें पाँच में बॉन्डिंग कर दिया, ये वैलेंसी, और वैलेंसी से क्या होते हैं, या जुड़ने का काम करते हैं, किसी दूसरे एटीएम से जुड़ने का काम करते हैं। तो यहाँ पे एक साइड ऑक्सीजन जुड़ा होता है, यहाँ पर भी ऑक्सीजन जुड़ा होता है, यहाँ पर भी ऑक्सीजन, ये सब सिंगल बॉन्ड से जुड़े होते हैं, जबकि इधर जो ऑक्सीजन वो डबल बॉन्ड से जुड़े होते हैं। तब चूंकि ऑक्सीजन की वैलेंसी दो होते, दो होती है, तो इधर इस वाले ऑक्सीजन में कोई अलग से बंधन नहीं होगा, जबकि इधर जो ऑक्सीजन है इसमें एक बचा हुआ, इसमें भी एक बचा हुआ और इसमें भी एक बचा हुआ है, और इस जगह पे इस तीनों में क्या होते हैं, एक एक हाइड्रोजन जुड़े होते हैं। इस प्रकार से ये Phosphoric Acid हो जाता है। और Phosphoric Acid के बाद जो दूसरा आता है, वो दूसरा जो आता है वो है Deoxyribose Sugar. वो क्या आता है, दूसरा जो इसका दो नंबर आएगा वो क्या आएगा, Deoxyribose Sugar आता है। देखिए जो राइबोज शुगर है उससे के एक ऑक्सीजन के कमी के कारण इसे क्या कहते हैं, Deoxyribose Sugar कहते हैं। आप देखिए राइबोज शुगर का क्या होता है, इसको थोड़ा ऊपर यहाँ पे देखिए, ये जो Deoxyribose Sugar है इसका देखिए एटॉमिक स्ट्रक्चर क्या होता है। यहाँ पे ये ऑक्सीजन के रूपों में यहाँ से इसका बॉन्डिंग बनाते हैं। चूँकि राइबोज शुगर में पांच कार्बन होते हैं, तो ये देखिए ये प्रत्येक जो ये बंधन देख रहे हैं यहाँ पे ये कार्बन की स्थिति को दर्शाएगा। इसके अतिरिक्त एक कार्बन ऊपर में पाए जाएंगे। यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ जुड़ा होता है, एक बंधन देखिए यहाँ से हाइड्रोजन का होगा, ऑक्सीजन का होगा, और ऑक्सीजन से एक बंधन हाइड्रोजन का होगा। यहाँ हाइड्रोजन होते हैं, यहाँ पे हाइड्रोजन होता है और यहाँ पर भी हाइड्रोजन होता है। देखिए यदि ये राइबोज शुगर होता यदि राइबोज शुगर होता तो यहाँ पे ऑक्सीजन भी रहता, चूँकि ये Deoxyribose Sugar है तो यहाँ पे इस ऑक्सीजन की कमी पाई जाती है, तो ये कहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पर फिर जो आते हैं यहाँ पे क्या हाइड्रोजन है और यहाँ पे हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ है, यहाँ पे हाइड्रोजन है और ये क्या है यहाँ पे सी एच टू ओ एच, यानी एक कार्बन यहाँ है। देखिए जितना भी बंधन है यहीं पर कार्बन की स्थिति, पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा और ये पांचवा। देखिए ये समझना इसलिए भी ज़रूरी है आपको क्योंकि जब ये फास्फोरस जुड़ता है ना तो एक जो शुगर होते हैं उसके पांचवें कार्बन से और दूसरे शुगर के तीसरे कार्बन से होते हैं, जिसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कैसे DNA अपने हेलिक्स का निर्माण करता है। तो ये इसका दूसरा कंपोनेंट था, वो क्या था, Deoxyribose Sugar. अब आते हैं इसका तीसरा जो संगठक है रासायनिक संगठक में, वो क्या है, वो है नाइट्रोजनस बेस। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसको ध्यान रखिएगा। और ख़ास करके मैं वैसे टीचर को कहना चाहूँगा जो बच्चे के दिमाग में भर देते हैं कि बायोलॉजी टायोलॉजी पढ़ के क्या करेगा, उससे क्या होता है, वो तो बहुत आसान है, रटियो पास कर लोगे। इससे बच्चे का भविष्य बर्बाद होता है। सच्चाई तो ये है कि आप भी ये वीडियो देखकर समझ जाइएगा कि बायोलॉजी टायोलॉजी नहीं है, बायोलॉजी में भी अच्छा एक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ाई जाती है। तो यहाँ पे आप देखिए इसमें तीसरा जो है वो है क्या है, नाइट्रोजिनस जीनस बेस। अब देखिए नाइट्रोजिनस बेस क्या है, ये नाइट्रोजन का क्या है, कंपाउंड है, और ये बेस इसकी प्रकृति को दर्शाता है, ये क्षारीय प्रकृति इसके क्या करता है, प्रकृति को दर्शाता है, इसीलिए इसे नाइट्रोजनस बेस कहते हैं, नाइट्रोजनी समाक्षार, इसका हिंदी होता है नाइट्रोजनी समाक्षार कहते हैं। इसमें जो नाइट्रोजनी बेस जो होते हैं ना वो दो प्रकार के होते हैं, तो एक थ्री ए पॉइंटिंग में बार बार कहता हूँ, बायोलॉजी में पॉइंटिंग बहुत महत्व रखता है। तो एक जो है वो क्या है, प्यूरीन बेस है, एक क्या है, प्यूरीन बेस है, और इसका जो बी नंबर हो जाएगा थ्री बी करिए इसको, ये क्या हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाता है, पायरेमिडीन हो जाता है, पायरिमिडीन, दूसरा क्या है, पायरिमिडीन बेस है। तो इसको ध्यान रखिएगा कि नाइट्रोजनस बेस दो प्रकार के होते हैं, क्या होते हैं, प्यूरीन बेस, एक होते हैं पायरिमिडीन बेस। शॉर्ट सा एक टॉपिक मैं यहाँ पे बता देता हूँ, लेकिन उसे आप DNA बनाने में नोट मत कीजिएगा। वो टॉपिक क्या है कि प्यूरीन बेस कितने प्रकार के होते हैं, प्यूरीन होते हैं दो प्रकार के, प्यूरीन दो प्रकार कंपोनेंट को रखते हैं, एक एडिनिन और दूसरा होता है Guanine. जबकि ये ओवरऑल, ये कि मैं DNA का नहीं बता रहा हूँ, मैं केवल प्यूरीन के बारे में बता रहा हूँ। प्यूरीन दो प्रकार के होते हैं और पायरिमिडिन जो होते हैं वो होते हैं साइटोसिन, Thymine और यूरासिल, तीन प्रकार के। यदि ऑब्जेक्टिव आता है एग्जाम में कि ना how many Number of the nitrogenous base वहाँ पे पाँच है, इसके बारे में पूछ रहा है ना, तो पाँच लिखिएगा। आपको पूछेगा पायरिमिडिन बेस कितने होते हैं तो उसमें तीन लिखिएगा। लेकिन जब आपको DNA या आरएनए को पार्टिकुलर पूछेगा तो याद रखिएगा DNA या आरएनए में प्यूरिन बेस सेम ही होता है, एडिनिन और Guanine होता है, जबकि पायरिमिडिन में अंतर पाया जाता है। DNA में क्या होता है, पायरिमिडिन बेस साइटोसिन और Thymine होता है, उसमें DNA में यूरासिल नहीं होता, जबकि आरएनए में क्या होता है, साइटोसिन और यूरासिल होता है। बस ये अंतर है। आप देखिए बायोलॉजी में ऑब्जेक्टिव कैसे चेंज करता है, पूछेगा DNA आरएनए से डिफर करता है तो क्या हो जाएगा, DNA डिफर करेगा, DNA में Thymine है, Thymine के कारण आरएनए, और जब क्वेश्चन उल्टा कर देगा आरएनए DNA से डिफर करेगा तो आरएनए में Thymine नहीं है, क्या है, यूरासिल है, तो यूरासिल के कारण। यहाँ पे क्वेश्चन का यदि पूछने का तरीका बदलता है तो आंसर बदल जाते हैं, जबकि मैथ में तीन जोड़ दो करो या दो जोड़ तीन करो बात बराबर है। यहाँ पे क्या हुआ, DNA आरएनए से डिफर करता है तो अलग आंसर आता है, आरएनए DNA से डिफर करता है तो अलग आता है। इस सब पर कॉन्शियस रहिएगा, ठीक। चलिए, ये कमेंट लाइव क्लास में कमेंट कर रहे हो, नाइस सर, धन्यवाद इस कॉम्प्लीमेंट के लिए। बट देखिए कमेंट सेक्शन में आप जब भी लिख रहे होते हैं तो आप केवल इस पर्पज से लिखिए जहाँ पे आपको समझ में नहीं आती है तो बस आप पॉइंट, मैं बार बार कहता हूँ इस पॉइंट को लिख दीजिए मैसेजिंग में, कमेंट सेक्शन में मैं देख लूँगा तो और क्लियर करूँगा, ठीक। तो इसमें अच्छा लगा कि आपने नाइस बोला कुणाल, thank you. चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। अब मैं प्यूरिन बेस के बारे में लेता हूँ। अभी नाइट्रोजनस बेस में केवल एक प्यूरिन पर कंसंट्रेट करूँगा, मैं ऊपर से इसे मिटा रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए प्यूरिन थ्री ए में ये क्या था, थ्री ए यानी नाइट्रोजनस बेस का जो पहला वो क्या है, प्यूरिन। प्यूरिन भी देखिए प्यूरिन जो होते हैं वो दो प्रकार के बेस को रखते हैं। प्यूरिन में दो प्रकार के बेस होते हैं, एक आपका क्या हो गया, एक है adenine, A D E N I N E, adenine, और दूसरा जो है वो क्या है, Guanine, दूसरा Guanine. अब देखिए हम बारी बारी से दोनों के बारे में देखते हैं, गौर से देखिएगा। मैं यहाँ पे इसका एटॉमिक स्ट्रक्चर बताने वाला हूँ। तो आप देखिए यहाँ प्यूरिन एडेनिन जो है इसका जो मोलिकुलर फार्मूला होता है, आणविक जो सूत्र होता है वो क्या होता है, C five H five N five. Adenine क्या होता है, C five H five N five. जबकि इसका जो मोलिकुलर वेट होता है वो होता है एक सौ पैंतीस दशमलव एक तीन ग्राम प्रति मोल, एक तीन ग्राम प्रति मोल होता है, ठीक।
यहाँ पे Guanine क्या होता है, Guanine का जो मॉलिक्यूलर जो फॉर्मूला है वो है C five H five N five O, और इसका जो मॉलिक्यूलर वेट है वो है one hundred fifty one point one three यानी एक सौ इक्यावन दशमलव एक तीन ग्राम प्रति मोल है। ये इसका क्या हो गया, आणविक द्रव्यमान कहिए, मॉलिक्यूलर वेट कहिए, और ये क्या है, मॉलिक्यूलर फार्मूला हो गया। चलिए अब इसका देखते हैं हम लोग एटॉमिक जो स्ट्रक्चर, एटॉमिक फार्मूला है वो कैसा होता है। तो देखिए एटॉमिक फार्मूला में थोड़ा सा कंसंट्रेट रहिएगा, ठीक, क्योंकि आराम से समझ में आ जाएगी। चलिए एक और कमेंट आपने किया है कि सर बहुत अच्छे से समझा रहे हैं, thank you, अच्छा लगता है ये सब कॉम्प्लीमेंट देखकर, धन्यवाद। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ, और इस तरह का कॉम्प्लीमेंट आप देते हो तो मुझे उत्साह बढ़ती है। खास करके मैं नया यूट्यूब पर अभी वीडियो डाल रहा हूँ, ये मेरा बारहवां या तेरहवां वीडियो होगा, तो आप इसे ज़्यादा ज़्यादा इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कराने का काम कीजिए, जिससे मैं और अच्छे तरीके से और अच्छे अच्छे वीडियो डालूँ, ठीक। तो मैं आगे बढ़ता हूँ। तो इसमें देखिए इसका जो मोलिकुलर जो एट सॉरी एटॉमिक जो फार्मूला होगा, इसमें क्या करेंगे, पहले सेंटर पार्ट को समझिए, सेंटर में कैसे देंगे। और देखिए जब भी बॉन्डिंग होती है ना, वो बॉन्डिंग कैसे होती है, बॉन्डिंग होती है तो वैलेंसी के आधार पर। कार्बन की देखिए यहाँ पे तीन प्रकार के आपके पास एटम, एक कार्बन है, एक हाइड्रोजन है, एक नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन की वैलेंसी कितनी है, तीन है। आप केमिस्ट्री में भी पढ़े होंगे तो वो तीन ट्रिपल बंद बनाएगा, ट्रिपल बॉन्ड बनाएगा। हाइड्रोजन की एक होती है तो सिंगल बनाएगा। उसी प्रकार कार्बन डाइऑक्साइड क्या करेंगे, चार बंधन बना सकते हैं क्योंकि इसकी वैलेंसी चार है। अब आते हैं देखिए इसमें क्या है कि सेंट्रल पार्ट में यहाँ पे क्या होता है, इसमें इसमें यहाँ पे नाइट्रोजन, नाइट्रोजन की इस साइड भी कार्बन और इस साइड भी कार्बन होते हैं। यहाँ पे नाइट्रोजन होते हैं और यहाँ इस कार्बन के नीचे दूसरा कार्बन है। अब देखिए पहले इसका बॉन्डिंग कर देते हैं। इस कार्बन से सिंगल बॉन्ड से जुड़े होते हैं, जबकि इस कार्बन से ये इस कार्बन से भी सिंगल बॉन्ड, और कार्बन आपस में यहाँ पे डबल बॉन्ड से जुड़े होते हैं। इस नाइट्रोजन से सिंगल बॉन्ड में जुड़े होते हैं और इस कार्बन से ये सिंगल बॉन्ड जुड़े होते हैं। अब यहाँ पे गौर से देखिए, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे ये डबल बॉन्ड होंगे क्योंकि और तो इसकी इस कार्बन की वैलेंसी एक बच गई, इसमें एक बॉन्ड और बनेगा, ठीक है। और यहाँ पे जब हम लोग आ जाते हैं इस नाइट्रोजन के क्या हो कि वैलेंसी पूरा हो चुकी है, ये क्या है ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बना लिया, इसमें अलग से नहीं जुड़ेंगे, जबकि इस कार्बन में एक बॉन्ड बचा हुआ, इसमें दो एक तीन था, ये चौथा आ गया। इस कार्बन भी एक बचा हुआ, ये इधर आ जाएगा। इस नाइट्रोजन में देखिए एक बचा हुआ, इसका इधर कीजिए। अब पहले यहाँ इस कार्बन को देख लेते हैं, इस कार्बन में यहाँ क्या होगा, एक हाइड्रोजन होगा और इस नाइट्रोजन के साथ भी एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ा रहेगा।
इस कार्बन के साथ यहाँ पे क्या है, नाइट्रोजन रहता है, जबकि यहाँ पे कार्बन होता है, जबकि यहाँ पे क्या होता है, कार्बन होता है, ठीक। अब देखिए आगे बढ़ते फिर देखिए यहाँ पे कितना बॉन्डिंग बच गया, इधर पे डबल बॉन्ड होता है और यहाँ पे सिंगल बॉन्ड आगे की ओर बढ़ता है, ठीक। और डबल बॉन्ड से यहाँ डबल बॉन्ड होता है और ये जो नाइट्रोजन है ये भी यहाँ डबल बॉन्ड होता है। देखिए ये कार्बन डबल बॉन्ड से यहाँ नाइट्रोजन से जुड़े होते हैं, जबकि ये नाइट्रोजन यहाँ कार्बन जुड़े होते हैं। तो इस नाइट्रोजन के देखिए तीन बंद पूरा हो गए। अब यहाँ पे जो ये नाइट्रोजन इस कार्बन से सिंगल बॉन्ड से जुड़े होते हैं, तो आप क्या देख रहे हैं कि इस नाइट्रोजन का भी तीन बॉन्ड पूरा हो गया, इसका भी हो गया, तो बच किसका गया, बच गया एक बॉन्ड इस कार्बन का बच गया और इस कार्बन का बच गया। तो इस कार्बन में यहाँ पर तो हाइड्रोजन जुड़े होते हैं, जबकि यहाँ पे नाइट्रोजन जुड़े होते हैं। अब देखिए नाइट्रोजन में दो बंध बच जाते हैं, नाइट्रोजन का एक बंध इधर और एक बंध इधर बच गया। जिस तरह आप जानते हैं कि एन एच थ्री जो होते हैं, ठीक, तो उसमें क्या होता है कि नाइट्रो हाइड्रोजन चारों ओर तीनों ओर जुड़े होते हैं नाइट्रोजन से, लेकिन यहाँ पे एक हाइड्रोजन मिस यहाँ पे एक हाइड्रोजन की जगह क्या होता है, कार्बन जुड़ जाते हैं, तो एक बंधन कार्बन से बनाता है, जबकि इधर और इधर क्या होता है, हाइड्रोजन होते हैं। इस तरह से क्या हो गया, ये एडेनिन का आपका एटॉमिक जो कॉन्फ़िगरेशन, एटॉमिक स्ट्रक्चर है वो है। अब आते हैं हम लोग Guanine को देखते हैं। तो Guanine भी क्या है, प्यूरिन बेस है, याद रखिएगा, purine base adenine and guanine है। तो Guanine का आप देखिए, Guanine का हम लोग स्ट्रक्चर में देखते हैं, एटॉमिक स्ट्रक्चर देखते हैं, तो इसका सेंट्रल पार्ट में देखिए यहाँ पे नाइट्रोजन होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ कार्बन है और कार्बन के फिर जस्ट नीचे कार्बन है, इधर भी यहाँ कार्बन है, जबकि इस नाइट्रोजन के नीचे यहाँ पे नाइट्रोजन होता है। तो चलिए पहले इसका बॉन्डिंग हम लोग देख लेते हैं। ये इस कार्बन से डबल बॉन्ड जुड़े, देखिए दोनों में अंतर क्या है, इसमें कार्बन पाँच हाइड्रोजन पाँच नाइट्रोजन पाँच, इसमें भी कार्बन पाँच हाइड्रोजन पाँच नाइट्रोजन पाँच, लेकिन इसमें एक ऑक्सीजन है, जिस कारण देखिए इसका एटॉमिक वेट में वृद्धि हो गया, ठीक। तो लगभग आठ दूना सोलह, तो पैंतीस सोलह जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, तो इसमें पैंतीस सोलह जोड़ेंगे तो कितना होगा, इस पर इक्यावन हो जाता है। तो ये ऑक्सीजन के कारण ये थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है, एडेनिन की तुलना में Guanine बड़ा होता है। यहाँ पर देखिए ये इससे जुड़ा होता है, ठीक, और ये सिंगल बॉन्ड से यहाँ जुड़े होते हैं, ये भी सिंगल बॉन्ड से जुड़े होते हैं, जबकि ये कार्बन आपस में डबल बॉन्ड्स होते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका एक बॉन्ड बचा हुआ है, इसका तीन पूरा हो गया। इस कार देखिए यहाँ पे यहाँ कंप्लीट हो गया। अब थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ते हैं कि इस भाग पर आ जाते हैं। इस भाग में क्या होता है, यहाँ पर भी सिंगल बॉन्ड बचा हुआ है, यहाँ पर भी क्या है, सिंगल बॉन्ड बचा हुआ है।
तो देखिए यहाँ पे क्या होते हैं, यहाँ पे जस्ट कार्बन होता है, जबकि यहाँ पे नाइट्रोजन होता है। यहाँ पे कार्बन होता है और यहाँ पे नाइट्रोजन होता है। अब थोड़ा आगे और बढ़ते हैं, इस कार्बन में एक बॉन्ड यहाँ आएगा और डबल बॉन्ड ऊपर खाली है। नाइट्रोजन भी, नाइट्रोजन इधर डबल बॉन्ड्स होता है। तो इसके पास जो होते हैं, इसके पास यहाँ कार्बन होती है। ये डबल बॉन्ड किससे जुड़ा होता है, ये डबल बॉन्ड कार्बन से जुड़ा होता है। जैसा कि आप यहाँ पर भी देख रहे हैं, डबल बॉन्ड किससे जुड़ा होता है, कार्बन से। तो यहाँ पर भी पूर गया थी इसका यह कार्बन जो, और यहाँ जो ये जो कार्बन है ये यहाँ पे नाइट्रोजन से जुड़े होते हैं। तो इस नाइट्रोजन में देखिए दो बंधन बचा हुआ है, एक बंधन तो इससे जुड़ा जुड़ जाता है और एक बंधन इधर बचा हुआ है। तो इस बंधन में हाइड्रोजन आके जुड़ जाते हैं। यहाँ पे क्या आके जुड़ जाते हैं, हाइड्रोजन जुड़ जाते हैं। यहाँ पे देखिए इस संरचना में यहाँ पे नाइट्रोजन से डबल हाइड्रोजन जुड़े थे, जबकि यहाँ पे क्या आ जाते हैं, इस कार्बन से ऑक्सीजन, ये वाला जो ऑक्सीजन है वो आके जुड़ जाता है। अब देखिए यहाँ पे एक बंधन यहाँ बचा हुआ है, एक बंधन यहाँ बचा हुआ, इस भाग पर क्या आ जाते हैं, यहाँ पे नाइट्रोजन आते हैं। अब नाइट्रोजन में भी दो बंध बचा हुआ है, यहाँ और यहाँ पे आइए, इस दोनों जगह पे एक एक हाइड्रोजन जुड़ जाते हैं, यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन जुड़ जाते हैं। तो देखिए इसकी भी वैलेंसी पूरी हो गई, इसकी भी पूरी हो गई, इसका भी वैलेंसी के साथ जो बंधन है पूरा हो रहा है। अब आते हैं यहाँ पर, यहाँ पे हम लोग फोकस करते हैं, यहाँ पे क्या है, एक हाइड्रोजन आके जुड़ जाता है। आप देखिए हाइड्रोजन को काउंट कर लीजिए, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, बचना चाहिए होना चाहिए कितना, पाँच होना चाहिए, पाँच। देखिए यहाँ पे कार्बन में क्या है, दो कार्बन तो यहाँ जुड़ा हुआ है, डबल बॉन्ड यहाँ पे, यहाँ पर एक क्या हो गया, संयोजकता, यहाँ पे एक बंधन बचा हुआ रह गया, तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन आ जाएगा। अब आपके पास देखिए हाइड्रोजन एक दो तीन चार और यहाँ पे पांच हाइड्रोजन हो गए। कार्बन भी देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच कार्बन भी पुर गए। नाइट्रोजन एक दो, दो नाइट्रोजन यहाँ होंगे, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, ऑक्सीजन हो गया। ये क्या है, Guanine का एटॉमिक स्ट्रक्चर है। अब आते हैं हम दूसरे, और चलिए बहुत अच्छा कमेंट किए हैं कि सर आप जब पढ़ाते हो तो हमें डर नहीं लगता, और इस पर तो मैं बड़ा बेस्ट एक लाइन बोलता हूँ, और जब भी आप लोग आते हो तो मैं कहता हूँ कि oh my dear student don't be in fear, oh my dear student don't be in fear because Prakash sir is here. तो आपको बायोलॉजी में बिल्कुल नहीं डरना है, आपको जो भी पूछना हो तो डायरेक्ट पूछिए, मैं आपको बताऊंगा। और यदि मानिए कोई आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो, कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो मेरे किसी भी वीडियो पर आप कमेंट कर दीजिए कि सर अमुक टॉपिक हमें चाहिए, मैं उस टॉपिक के रिगार्डिंग वीडियो बनाकर आपको यूट्यूब पर दूंगा। चलिए अब आते हैं हम लोग, ये थ्री ए था प्यूरिन, अब हम लोग थ्री बी की बात करेंगे।
तो देखिए नाइट्रोजनस बेस का जो दूसरा भाग है वो थ्री बी जो है वो क्या है, थ्री बी। थ्री बी क्या है आपका दूसरा, पायरिमिडीन, पायरिमिडीन। अब देखिए पायरिमिडीन भी जो है इसके भी क्या है, दो कंपोनेंट हैं DNA के लिए। DNA में दो हैं, वो कौन कौन से हैं, एक है साइटोसिन, एक है साइटोसिन और दूसरा जो है वो है Thymine. याद रखिएगा DNA में जो पायरिमिडीन बेस होते हैं वो साइटोसिन और Thymine होते हैं, जबकि आरएनए में पायरिमिडीन बेस क्या हो जाएंगे, साइटोसिन और यूरासिल हो जाएंगे। तो यहाँ पे DNA में क्या है, Thymine है। चलिए इस दोनों के बारे में अब हम लोग बारी बारी से देख लेते हैं। तो देखिए साइटोसिन का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो आपका क्या है, वो है C four H five N three O. और साइटोथाइमिन का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो है C five H six N two O two. गौर से देखिए, ये हो गया इसका मॉलिक्यूलर आणविक सूत्र कह सकते हैं, आणविक सूत्र है। इसका जो मॉलिक्यूलर वेट जो होता है ना, आणविक जो भार होता है ना, ये जो भार है ये है एक सौ ग्यारह दशमलव एक ग्राम प्रति मोल, एम ओ एल मोल, ठीक। और इसका जो भार है वो कितना है, एक सौ, वो है एक सौ छब्बीस दशमलव एक दो ग्राम प्रति मोल, ठीक। तो ये तो हो गया इसका आणविक सूत्र हो गया और इसका जो वजन हो गया, आणविक जो द्रव्यमान कहते हैं वो हो गया। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसका आते हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर में। इसका एटॉमिक स्ट्रक्चर देखिए, प्यूरिन और जो प्यूरिन के एडिनिन और Guanine की तुलना में आसान है। इसका पहले सेंट्रल पार्ट बना लिया करेंगे, सेंट्रल पार्ट बना लेंगे तो बॉन्डिंग आराम से समझ में आ जाएगी। देखिए यहाँ पे तो इसका सेंट्रल पार्ट में पहले यहाँ पे नाइट्रोजन, यहाँ पे इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, लेकिन इसके नीचे क्या है, यहाँ पे नाइट्रोजन है और यहाँ पे फिर क्या है, कार्बन है। गौर से देखिएगा। अब आते हैं बॉन्डिंग। देखिए ये सिंगल बॉन्ड से यहाँ जुड़ा होगा, ये भी सिंगल बॉन्ड से यहाँ जुड़ा होगा, ये भी सिंगल बॉन्ड से होगा, ठीक। और यहाँ पे डबल बॉन्ड होते हैं, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड होते हैं, यहाँ पे डबल बॉन्ड होते हैं। देखिए इस कार्बन में एक बॉन्ड बचा हुआ है, इसमें भी एक बॉन्ड बचा हुआ है, यहाँ पर भी एक बॉन्ड बचा हुआ है, यहाँ पर भी एक बॉन्ड बचा हुआ है।
यहाँ पूरा है और यहाँ पर कितना बॉन्ड बचा है, डबल बॉन्ड बचा हुआ है। देखिए ये जो कार्बन में डबल बॉन्ड बाहर की ओर है, यहाँ पे ऑक्सीजन होते हैं, यहाँ पे हाइड्रोजन होते हैं, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ हाइड्रोजन है। ये जो कार्बन है यहाँ पे क्या है, नाइट्रोजन है। अब देखिए नाइट्रोजन में दो बंधन और बच गया, एक इधर, सॉरी, एक इधर और एक इधर बच गया। इस भाग पर यहाँ पर भी हाइड्रोजन है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन है। तो सो इजी, इसका जो एटॉमिक जो स्ट्रक्चर है, इसका जो बंधन है, ये भी बहुत आसानी से आपको याद हो जाएंगे, थोड़ा सा एक दो बार प्रैक्टिस कीजिए। अब आते हैं हम इसका Thymine का। तो Thymine भी देखिए, Thymine में एक कार्बन का अंतर है, एक हाइड्रोजन का भी अंतर है, नाइट्रोजन एक कम है और एक ऑक्सीजन अधिक है। तो इसको भी क्या करेंगे, इसका पहले सेंट्रल जो पार्ट है वो देख लेते हैं। ये यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कार्बन है और कार्बन की इस साइड भी कार्बन है, लेकिन इस साइड इसमें नाइट्रोजन है। इस कार्बन के नीचे कार्बन है और यहाँ पर भी कार्बन है और ये जो सेंट्रल पार्ट में ये नाइट्रोजन है। आप इसको बंधन में देख लीजिए, ये कार्बन इससे डबल बॉन्ड में जुड़े होते हैं, ये सिंगल बॉन्ड में यहाँ जुड़े हैं, ये जो है ये सिंगल बॉन्ड में जुड़े हुए हैं, ये भी सिंगल बॉन्ड में जुड़े हुए हैं, ये भी सिंगल बॉन्ड में जुड़े हुए हैं और ये कार्बन भी सिंगल बॉन्ड में जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए डबल बॉन्ड बच गया, यहाँ पे एक सिंगल बॉन्ड बच गया, यहाँ पर भी सिंगल बॉन्ड बच गया, इस नाइट्रोजन भी सिंगल बॉन्ड बचा हुआ है और यहाँ पे देखिए डबल बॉन्ड बचे हुए हैं और इसमें सिंगल बॉन्ड बचे हुए हैं। मैंने कहा कि जब भी कार्बन में बाहर की ओर हम लोग डबल बॉन्ड देते हैं तो यहाँ पे क्या जुड़ जाता है, ऑक्सीजन। यहाँ पे ऑक्सीजन जोड़ लेते हैं क्योंकि हाइड्रोजन की भी वैलेंसी एक है। यहाँ पे क्या है, ऑक्सीजन आग जुड़ गया। इस नाइट्रोजन के यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन जुड़े होते हैं और यहाँ पर आइए तो यहाँ पे एक कार्बन, पहले यहाँ एक कार्बन जुड़ती है, इस कार्बन के साथ यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ा होता है। आप देखिए इस कार्बन की तो संयोजकता पूरी हो गई, लेकिन इस कार्बन में देखिए एक दो तीन संयोजकता बची हुई है और इस तीनों जगह पे हाइड्रोजन आ जाते हैं। तनी इसको बनाने के बाद ना तो एक बार मिला लिया कीजिए कि मैंने जो बनाया है वो देखिए कि नाइट्रोजन छूट गया, यहाँ पर हाइड्रोजन। तो बनाने के बाद जो इसका मोलिकुलर फार्मूला में जो सब एटम का नंबर दिया हुआ है इसे मिला लीजिए। कार्बन पाँच तो एक दो तीन चार पाँच कार्बन हो गया, हाइड्रोजन छः, एक दो तीन चार पाँच छः हो गया, नाइट्रोजन दो, एक नाइट्रोजन यहाँ पर, एक नाइट्रोजन यहाँ पर, ये भी पूरा हो गया, ऑक्सीजन एक यहाँ एक यहाँ। देखिए आज की जो DNA का जो मैंने टॉपिक दिया है इसमें मैं उस भाग को छुआ हूँ जिसे समानता बच्चे इंस्टीट्यूशन में भी नहीं पढ़ पाते हैं, बाद में जब उन्हें कंपटीशन के लिए तैयारी करते तब इस पोर्शन को छूते हैं। तो मैंने इस पहला जो DNA का जो वीडियो दिया है इसे गौर से देखिए, इस पूरे स्ट्रक्चर।